यह एक फुल ब्रिज रेक्टिफायर है। इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को बिजली की आपूर्ति देने के लिए किया जाता है। तो इस वीडियो में हम विस्तार से सीखेंगे कि ये कैसे काम करते हैं। याद रखिए कि इलेक्ट्रिसिटी खतरनाक होती है और जानलेवा साबित हो सकती है। किसी बिजली से जुड़ा कोई भी काम करने से पहले सुनिश्चित कर लें कि आपके पास उपयुक्त योग्यता और क्षमता है। फुल ब्रिज रेक्टिफायर ऐसा दिखता है। इनके आकार और लंबाई चौड़ाई अलग हो सकती है, लेकिन मुख्य रूप से इसमें चार डायोड होते हैं जो एक विशेष क्रम से लगाए जाते हैं। ये आमतौर पर डायमंड कॉन्फ़िगरेशन में लगे होते हैं, लेकिन इन्हें कुछ इस तरह अन्य तरीकों से भी लगाया जा सकता है। इन्हें इंजीनियरिंग ड्राइंग में इस तरह दिखाया जाता है। यह डायोड का चिन्ह है। तीर का निशान परंपरागत करंट की दिशा दिखाता है। यह दिखा रहा है कि AC इलेक्ट्रिसिटी इनपुट है और DC इलेक्ट्रिसिटी आउटपुट है। फुल ब्रिज रेक्टिफायर AC यानी ऑल्टरनेटिंग करंट को DC या डायरेक्ट करंट में बदल देता है। इसकी जरूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि हमारे घरों में बिजली के आउटलेट AC करंट प्रदान करते हैं, जबकि हमारे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण DC का प्रयोग करते हैं। इसलिए हमें AC इलेक्ट्रिसिटी को DC इलेक्ट्रिसिटी में बदलना पड़ता है। उदाहरण के लिए लैपटॉप का चार्जर पावर आउटलेट से AC इलेक्ट्रिसिटी लेता है और इसे DC में बदलकर लैपटॉप को बिजली की आपूर्ति करता है। जरा आप अपने लैपटॉप और इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के अडॉप्टर को देखें। मैन्युफैक्चरर के लेबल पर लिखा होता है कि यह AC को DC में बदलता है। इस उदाहरण में AC इलेक्ट्रिसिटी का निशान यह बता रहा है कि 100 से 240 वोल्ट के इनपुट की जरूरत पड़ेगी और यह 1.5 एम्पियर करंट लेगा। फिर यह आउटपुट में 19.5 वोल्ट की DC इलेक्ट्रिसिटी और 3.33 एम्पियर का करंट देगा। आप गौर करें कि इस पर 50 से 60 हर्ट्ज भी लिखा है। यह AC की फ्रीक्वेंसी है और हम थोड़ी देर में इसके बारे में भी बात करेंगे। AC इलेक्ट्रिसिटी में वोल्टेज और करंट आगे और पीछे की ओर लगातार अपनी दिशा बदलते रहते हैं, क्योंकि AC जनरेटर में एक चुंबकीय क्षेत्र होता है जो तार में इलेक्ट्रॉन्स को धकेलता और खींचता रहता है। तो जैसे जैसे ये आगे और पीछे की तरफ प्रवाहित होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू बदलती रहती है। वोल्टेज स्थिर नहीं रहती है, भले ही मल्टीमीटर में स्थिर मान दिख रहा हो। अगर हम इसका ग्राफ बनाएं तो एक साइन वेव पैटर्न प्राप्त होगा। AC जनरेटर के अंदर अधिकतम तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र के तारों के कॉइल से होकर गुजरने के कारण वोल्टेज सर्वोच्च पॉजिटिव वैल्यू और सर्वोच्च नेगेटिव वैल्यू के लिए बदलती रहती है। इस उदाहरण में वोल्टेज 170 वोल्ट तक जाती है, इसलिए अगर हम ग्राफ बनाएं तो पॉजिटिव और नेगेटिव पीक 170 वोल्ट होगा।
अगर हम इन मानों का औसत निकालें तो वह ज़ीरो वोल्ट होगा। इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसलिए किसी समझदार इंजीनियर ने root mean square voltage voltage के वर्ग के औसत का वर्गमूल प्रयोग करने के बारे में सोचा। इलेक्ट्रिकल आउटलेट से जोड़ने का मल्टीमीटर इसी वोल्टेज की गणना करते हैं। पीक वोल्टेज पाने के लिए हम रूट मीन स्क्वायर वोल्टेज में दो के वर्गमूल, जो लगभग एक दशमलव चार एक होता है, का गुणा करते हैं। RMS root mean square voltage प्राप्त करने के लिए पीक वोल्टेज में शून्य दशमलव सात शून्य सात का गुणा करते हैं। उदाहरण के लिए, यहाँ मेरे पास उत्तरी अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप के पावर आउटलेट हैं। यह मल्टीमीटर साधारण वेव दिखाता है और जब मैं इनमें से किसी एक को फ़ेज़ और न्यूट्रल के बीच जोड़ता हूँ तो हमें एक साइन वेव दिखती है, जो AC इलेक्ट्रिसिटी का संकेत है। ध्यान दें कि ब्रिटेन और यूरोप के पावर आउटलेट 230 वोल्ट के हैं, ऑस्ट्रेलिया का 240 वोल्ट का है, लेकिन तीनों की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है। हालाँकि उत्तरी अमेरिका का आउटलेट 60 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर 120 वोल्ट का है। फ्रीक्वेंसी को हर्ट्ज में मापा जाता है। इसका मतलब यह है कि साइन वेव की पुनरावृत्ति उत्तरी अमेरिका के इलेक्ट्रिकल सिस्टम में हर सेकंड में 60 बार और दुनिया के बाकी हिस्सों में प्रति सेकंड 50 बार होती है। उत्तरी अमेरिका में वोल्टेज कम है 120 वोल्ट, जबकि बाकी दुनिया में 230 से 240 वोल्ट है। हालाँकि कुछ अपवाद भी हैं, लेकिन इस वीडियो में हम वह नहीं दिखाएँगे। हर इलेक्ट्रिकल सिस्टम में पीक वोल्टेज इस प्रकार होते हैं। DC इलेक्ट्रिसिटी में वोल्टेज एक जैसी होती है और पॉजिटिव क्षेत्र में रहती है। इलेक्ट्रॉन उल्टी दिशा में नहीं जाते, वे एक ही दिशा में प्रवाहित होते हैं। इसलिए अगर मैं इस बैटरी का मान लूँ तो हमें पॉजिटिव क्षेत्र में 1.5 वोल्ट पर एक सपाट रेखा दिखाई देगी। यह DC इलेक्ट्रिसिटी है। यह सोलर पैनल में DC पैदा करता है। हम मल्टीमीटर में 4 वोल्ट पर एक सपाट रेखा देख सकते हैं। इस अडॉप्टर का प्रयोग करके हम यूएसबी पोर्ट को माप सकते हैं। हम देख सकते हैं कि यह लगभग 5 वोल्ट दे रहा है और सपाट रेखा संकेत दे रही है कि यह DC इलेक्ट्रिसिटी है। यह एक फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर है। इन इनपुट सिरों पर हमें साइन वेव के साथ 12 वोल्ट की AC दिख रही है और इन आउटपुट सिरों पर 14 वोल्ट की DC.
तो यह डिवाइस AC को DC में बदल रही है। कैपेसिटर की वजह से आउटपुट पर वोल्टेज थोड़ी अधिक है और ऐसा क्यों है वह हम बाद में इसी वीडियो में देखेंगे। अब आपको यह याद रखना होगा कि रेक्टिफायर केवल AC को DC में बदलते हैं, यह DC को AC में नहीं बदल सकते। उसके लिए हमें इन्वर्टर की जरूरत पड़ेगी, जिसके लिए एक विशेष इलेक्ट्रॉनिक पुर्जे का उपयोग होता है, लेकिन हमने इस वीडियो में उसे कवर नहीं किया है। वैसे हमारे पिछले वीडियो में हमने बताया है कि पावर इन्वर्टर कैसे काम करता है। इसके लिंक नीचे दिए गए वीडियो विवरण में मिल सकते हैं। रेक्टिफायर डायोड से बना होता है। डायोड एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है जिसमें से करंट लेवल एक दिशा में ही प्रवाहित हो सकता है। जब हम इस लैंप को एक DC सप्लाई से जोड़ेंगे तो यह जल जाएगा। हम अगर लीड को आपस में बदल भी दें तो भी यह जल जाएगा। अगर मैं लाल तार में एक डायोड लगा दूं और इसे पॉजिटिव से जोड़ दूं तो यह फिर भी जल उठेगा। लेकिन अब लीड को आपस में बदलने पर डायोड करंट को रोक देगा और लैंप नहीं जलेगा। यह करंट को केवल एक दिशा में ही बहने देता है और इसलिए हम इसका प्रयोग करंट की दिशा को नियंत्रित करके DC इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए कर सकते हैं। आइए ऐसा करने के लिए कुछ तरीके देखें। अगर हम वोल्टेज को सुरक्षित स्तर तक घटा देने वाले स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर वाली AC सप्लाई को देखें तो हम पाएंगे इलेक्ट्रॉन आगे और पीछे की ओर बहते हैं, इसलिए लोड को AC साइन वेव मिलती है। Load resistor, लैंप, मोटर आदि कुछ भी हो सकता है। अगर बीच में एक डायोड लगा दें तो डायोड करंट को केवल एक दिशा में बहने देगा। लोड को अब पल्सेटिंग waveform मिलेगी। साइन वेव का नेगेटिव हाफ अब रुक रहा है। पॉजिटिव हाफ को रोकने के लिए और केवल नेगेटिव हाफ को जाने देने के लिए हम डायोड को उलट सकते हैं, इसलिए इसे हाफ वेव रेक्टिफायर कहते हैं। आउटपुट तकनीकी रूप से DC होता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक ही दिशा में बहते हैं। बस यह बहुत अच्छा DC नहीं है क्योंकि यह पूरी तरह से सपाट नहीं है। यहां मेरे पास लो वोल्टेज AC सप्लाई से जुड़ा हुआ एक रजिस्टर है। oscilloscope पर AC साइन वेव दिखाई दे रही है। जब मैं इसके साथ श्रेणी क्रम में एक डायोड लगाता हूं तो oscilloscope पॉजिटिव क्षेत्र में पल्सेटिंग पैटर्न दिखाता है। अगर मैं डायोड को उलट दूं तो oscilloscope नेगेटिव क्षेत्र में पल्सेटिंग पैटर्न दिखाता है।
अगर मैं दो समानांतर लैंपों को डायोड से जोड़ता हूँ तो हम देखते हैं कि जिसमें डायोड नहीं है, उससे अधिक रोशनी है, क्योंकि यह फुल waveform का प्रयोग कर रहा है। दूसरे लैंप में कम रोशनी है, क्योंकि यह केवल waveform के आधे हिस्से का प्रयोग कर रहा है। डायोड दूसरे आधे हिस्से को रोक रहा है। अगर हम इसे धीमी गति में देखें तो पता चलेगा कि डायोड से जुड़ा लैंप टिमटिमा रहा है, क्योंकि बिजली आपूर्ति में अंतराल है। इसलिए हम इसका उपयोग लाइटिंग या शायद साधारण बैटरी चार्ज करने जैसे साधारण सर्किट में कर सकते हैं। लेकिन इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक्स में नहीं किया जा सकता है, क्योंकि पुर्जों को लगातार बिजली आपूर्ति की जरूरत होती है, नहीं तो वे ठीक तरह से काम नहीं करेंगे। इस आउटपुट को बेहतर बनाने के लिए लोड के समानांतर एक कैपेसिटर जोड़ सकते हैं। इसको हम बाद में इस वीडियो में देखेंगे। और भी अच्छा आउटपुट प्राप्त करने के लिए फुल वेव रेक्टिफायर का प्रयोग करना बेहतर है, और ऐसा करने के दो मुख्य तरीके हैं। हम सेंटर टैप्ड ट्रांसफॉर्मर और दो डायोड का प्रयोग करके फुल वेव रेक्टिफायर बना सकते हैं। सेंटर टैप्ड ट्रांसफॉर्मर में सेकेंडरी साइड में एक और तार होता है, जो ट्रांसफॉर्मर कॉइल के केंद्र से जुड़ा होता है। इसकी सहायता से हम ट्रांसफॉर्मर के कॉइल की पूरी या आधी लंबाई का प्रयोग कर सकते हैं। AC इलेक्ट्रिसिटी में करंट लगातार पलटता रहता है। पॉजिटिव या फॉरवर्ड हाफ में होने पर करंट डायोड एक से बहता है और लोड में जाता है, फिर सेंटर टेप्ड तार से होकर ट्रांसफॉर्मर में वापस लौट आता है। डायोड दो करंट को रोक रहा है, इसलिए करंट यहां से नहीं जा सकता, इसलिए ट्रांसफॉर्मर की केवल आधी कॉइल का प्रयोग ही हो रहा है। रिवर्स या नेगेटिव हाफ में करंट डायोड दो से बहता है, लोड से गुजरता हुआ ट्रांसफॉर्मर में वापस लौट आता है। डायोड एक करंट को रोक रहा है। करंट डायोड से होकर केवल एक दिशा में बहता है। किसी भी स्थिति में करंट केवल एक दिशा में बहेगा, इसलिए इसे DC माना जाता है। लेकिन यह एक समान नहीं होती है, यह अभी भी पल्सेटिंग है, कोई अंतराल नहीं है। नेगेटिव हाफ पॉजिटिव हाफ में बदल गया है। Waveform स्मूथ नहीं है, इसलिए हमें कैपेसिटर जैसा कोई फिल्टर लगाना होगा। इस बारे में हम इसी वीडियो में बाद में विस्तार से देखेंगे। काम में आने वाला सबसे सामान्य तरीका फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर है। इसमें चार डायोड होते हैं। तीन और चार के बीच न्यूट्रल के साथ डायोड एक और दो के बीच AC सप्लाई दी गई है। डायोड दो और तीन के बीच DC पॉजिटिव आउटपुट और डायोड एक और चार के बीच नेगेटिव आउटपुट है। साइन वेव के पॉजिटिव हाफ में करंट डायोड दो से बहता है, लोड से होकर डायोड चार से गुजरता हुआ वापस ट्रांसफॉर्मर में आ जाता है। नेगेटिव हाफ में करंट डायोड तीन से बहता है, लोड से होकर डायोड एक से गुजरता हुआ वापस ट्रांसफॉर्मर में आ जाता है।
ट्रांसफॉर्मर AC साइन वेव भेज रहा है, लेकिन load में रिपल DC प्राप्त हो रही है, क्योंकि करंट का प्रवाह एक ही दिशा में है। उदाहरण के लिए इस सर्किट में हम oscilloscope पर रेक्टिफाइड waveform देख सकते हैं, लेकिन यह सपाट DC आउटपुट नहीं है। हमें फ़िल्टर जोड़कर इसे बेहतर बनाना होगा। रेक्टिफायर का प्रयोग करने से waveform में रिपल बन जाते हैं। इसे एक समान बनाने के लिए हमें फ़िल्टर की ज़रूरत पड़ती है। साधारण तरीका load के समानांतर में एक इलेक्ट्रॉनिक कैपेसिटर को जोड़ना है। वोल्टेज बढ़ने से कैपेसिटर चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉनों को स्टोर कर लेता है। फिर वोल्टेज घटने के दौरान यह उन्हें छोड़ता है, जिससे रिपल कम हो जाती है। Oscilloscope हर पल्स का पीक दिखाएगा, लेकिन वोल्टेज ज़ीरो तक नहीं गिर सकती। यह धीरे धीरे कम होती है जब तक कि पल्स कैपेसिटर को फिर से चार्ज न कर दे। बड़े कैपेसिटर या कई कैपेसिटर का प्रयोग करके हम इसे और भी कम कर सकते हैं। इस सरल उदाहरण में आप देख सकते हैं कि जैसे ही आपूर्ति रुकती है, एलईडी बंद हो जाती है। लेकिन अगर मैं एलईडी के समानांतर में एक कैपेसिटर लगा दूँ तो यह जलती रहेगी, क्योंकि अब आपूर्ति रुकने के दौरान कैपेसिटर डिस्चार्ज हो रहा है और एलईडी को बिजली की आपूर्ति कर रहा है। इस सर्किट में मैंने load के लिए लैंप का प्रयोग किया है। Oscilloscope रिपल waveform दिखा रहा है। जब मैं 10 माइक्रोफैरेड का छोटा कैपेसिटर जोड़ता हूँ तो waveform में थोड़ा सा अंतर दिखता है। जब मैं 100 माइक्रोफैरेड के कैपेसिटर का प्रयोग करता हूँ तो हम देख सकते हैं कि वोल्टेज अब शून्य वोल्ट तक नहीं गिर रही है। 1000 माइक्रोफैरेड पर रिपल बहुत छोटे हैं। 2200 माइक्रोफैरेड पर लगभग स्मूथ हैं। यह कई इलेक्ट्रॉनिक सर्किटों में प्रयोग करने के लिए ठीक है। हम कई कैपेसिटरों का प्रयोग भी कर सकते हैं। यहाँ हमारे पास 470 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर है, जिससे थोड़ा अंतर आया है। लेकिन अगर मैं समानांतर में दो कैपेसिटर लगाऊँ तो हम देख सकते हैं कि waveform काफी बेहतर हो गई है। कैपेसिटर का प्रयोग करते समय हमें आउटपुट के सामने एक bleeder resistor लगाना चाहिए। यह एक उच्च मान वाला रजिस्टर है जो सर्किट ऑफ होने के समय कैपेसिटर को खाली कर देता है और हमें सुरक्षित रखता है। इस सर्किट में ध्यान दें कि जब मैं इसे ऑन करता हूं तो कैपेसिटर जल्दी से 15 वोल्ट से अधिक चार्ज हो जाता है। जब मैं इसे ऑफ करता हूं, DC आउटपुट 15 वोल्ट बना रहता है, क्योंकि अब कोई load नहीं है, इसलिए ऊर्जा कैपेसिटर में स्टोर है। अगर वोल्टेज बहुत अधिक हो तो यह खतरनाक हो सकता है। इस उदाहरण में मैंने आउटपुट के सामने 4.7 किलोग्राम का रजिस्टर लगाया है। कैपेसिटर 15 वोल्ट तक चार्ज होता है और जब मैं स्विच ऑफ करता हूं तो यह जल्दी से डिस्चार्ज हो जाता है। रजिस्टर में इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते रहते हैं जो कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर देते हैं।
हम यह भी देखते हैं कि कैपेसिटर के बिना डायोड के वोल्टेज ड्रॉप के कारण आउटपुट वोल्टेज इनपुट वोल्टेज से कम है। यहाँ हमारे पास एक सरल फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर है। इनपुट पर 12 वोल्ट AC है, आउटपुट पर 10.5 वोल्ट DC है। डायोड के कारण आउटपुट वोल्टेज कम है। हर डायोड में लगभग 0.7 वोल्ट का वोल्टेज ड्रॉप होता है। एक डायोड और एक एलईडी वाले सर्किट को देखते हैं। डायोड का मान लेने पर हम देख सकते हैं कि वोल्टेज ड्रॉप लगभग 0.7 वोल्ट है। फुल ब्रिज रेक्टिफायर के पॉजिटिव हाफ में करंट को दो डायोड से और नेगेटिव हाफ में भी दो डायोड से गुजरना चाहिए, तो वोल्टेज ड्रॉप मिलकर करीब 1.4 से 1.5 वोल्ट हो जाता है। यही कारण है कि आउटपुट कम हो जाता है। हालाँकि अगर आउटपुट के सामने कैपेसिटर जोड़ दें तो हम देखेंगे कि आउटपुट इनपुट वोल्टेज से अधिक हो गया है। यह कैसे संभव है? ऐसा इसलिए है क्योंकि AC इनपुट आरएमएस वोल्टेज को मापता है, जो पीक वोल्टेज नहीं होता है। कैपेसिटर पीक वोल्टेज तक चार्ज होते हैं और फिर इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देते हैं। चूँकि थोड़ा वोल्टेज ड्रॉप होता है, इसलिए आउटपुट पीक इनपुट से कम, लेकिन आरएमएस इनपुट से अधिक होता है। उदाहरण के लिए अगर हमारे पास इनपुट पर 12 वोल्ट आरएमएस होते तो पीक वोल्टेज 12 वोल्ट गुणे 1.41 मतलब 16.9 वोल्ट होती। यहाँ पर और यहाँ पर 0.7 वोल्ट का ड्रॉप होगा। 16.9 वोल्ट से 1.4 घटाने पर 15.5 वोल्ट होगा। कैपेसिटर इस वोल्टेज तक चार्ज है। हालाँकि यह उत्तर अनुमान से दिया गया है। रिपल की मात्रा और डायोड के सटीक वोल्टेज ड्रॉप से इसका मान वास्तविकता में थोड़ा अलग ही होगा, लेकिन हम देख सकते हैं कि आउटपुट इनपुट से अधिक है। दूसरे आम फिल्टर में दो समानांतर कैपेसिटर को इंडक्टर के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। यह बड़े लोड वाले सर्किट में प्रयोग किया जाता है। पहला कैपेसिटर रिपल को स्मूथ करता है, इंडक्टर करंट में बदलाव होने से रोकता है और उसे स्थिर रखता है। दूसरा कैपेसिटर जो बहुत छोटा होता है, बची हुई रिपल को स्मूथ करता है। इसके अलावा हम वोल्टेज रेगुलेटर को आउटपुट से भी जोड़ सकते हैं। यह बहुत आम है और इससे इनपुट में थोड़ा बदलाव होता है, लेकिन आउटपुट वोल्टेज स्थिर रहता है। स्मूथ DC आउटपुट पाने के लिए रेगुलेटर के किसी भी तरफ कैपेसिटर लगा सकते हैं।
यहाँ हम इसका वास्तविक रूप देख सकते हैं, जो 12 वोल्ट AC सप्लाई से जुड़ा है और इसका आउटपुट 5 वोल्ट DC है। आप हमारे पिछले ट्यूटोरियल से स्वयं वोल्टेज रेगुलेटर बनाना सीख सकते हैं। इसका लिंक नीचे वीडियो विवरण में दिया है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग के बारे में और सीखने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी वीडियो को देखें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन के साथ साथ Engineering Mindset डॉट कॉम पर फॉलो कर सकते हैं।